नमस्कार दर्शक मीट्रों उचु जल्पा में तापजुर याजो गुजरात यू सत्यानी साथ नाजुना विश्विश कारेक्रम है इस प्लस्मा आपनू स्वागाश्वे इस प्लस्मा आजु आपने चर्चा करीशतो स्पाईन पर क्याहाल जीरी ते घणाल लोको नी स्पाईन लेने प्रब्लाम हायाश्युरे खासक नमने जो वाद करिए कि आपड़ा सरीर मा अनिक अंगो आवला जो के ने लेने कई ने कई समस्याओ जो खासक नमना जी मनका नी वाद करिये तो मनका ने लेने पन घणा लोको नी दुखाओ रेता हो अथा तो कोई नी कोई प्रोब्लेम सोई चे पर ख्याल नधी आओ तो बस शरीर मा दुखाओ थायाए चे एकलि कल्स खबर हो चे पन तो ये दुखाओ थाहा पाछान नू चाहां वाच्या नूड श्वेश करिये लेकोंका मंनट चे तो मनका , तो त्या मनका मा दूखे छे येत पन खर करीनू कारण श्रू चे श्रूं काम अने हाली जे घ़ जहुखे लिखर साथ राव के लिखे लिखा एंगे लिखर स्टूडियों अ उप्पास थी छे मुझे जुखे भल गउर खंडेल वाल जा चाहिए लुट डॉक्तर्टर रो करत्र साइब अदंबलेुडबलाव सब्सक्राइब लिखर भल दोक्तर साल चिर्चाई पनला रोप वात करिये तो FNB in spine surgery जो क्या हाल इमना अनुभवनी वात करिये तो जो खास करिये आपने जो सूरत नी जे आपनी फेमस हॉस्पिटल सेल में मल्कि स्पेस्विटल लिश्ट होस्पिटल तेमा छेला चार वर्सथ तो तानी फरज निवाविघी आपने जो खास चाहँगी कि जैसे हम अबी बाबत पे बाटे करें लोगों को यह समझारें लेकिन सबसे फिर लोगों को यह बात पता हो यह जो पता है होनी चाहिए कि स्पाइन क्या होता तो आप सबसे पहले हमारे दर्शमित्रों के यह बताए कि स्पाइन होता क्या है मुल सब मुल तो गर्धन से लेके कमर तक रीड की हड़ी जिसको बोलते हैं उसके अंदर एक चोटा फिर मंड़का होता है उसको स्पाइन होता क्या है सब्सक्राइब अब आप कर अरद की वे जिसको बहुत सार डर होता है जिसे सरजरी का नाम आता है वोगों के अंदर बैट जाता है तो फिर आप ये लोग के स्पाइन के जो सर्जरी से लोग डरते क्यों है? तो इसके काफी कारण है, अभी तो फिर भी काफी डर कम हो गया है, पहले के साब से पहले तो बहुत ज़्याद़ डरते थे, पर अब जैसे लोगों ने दूसरों पेशियंट्स को देखा है, सर्जरी करके अच्छा होते हुए, तो अभी पहले से काफी डर कम है, पर डर होने क में कारण यह है कि पहले कभी तो किसी की सरजरी हुई है और वो सरजरी में कोई कॉम्प्लिकेशन हो गया उसके बाद कोई तकलीफ बढ़ गई पेशेंट की या तकलीफ कम नहीं हुई और फिर बाकी लोगों ने उनको जब देखा तो उनमें वो डर बैठ गया और फिर वो सो कारण खुद पेशेंट ही है या एटलीस्ट है तो बहुत दिनों तक जब तक तक तकलीफ गले पर नहीं आती तब तक पेशेंट काफी बार ट्रीटमेंट लेते नहीं अगर ट्रीटमेंट ले भी रहे हैं तो ट्रीटमेंट काफी बार पूरी नहीं करते अगर थोड़े द पहले से ही अगर हो गए हो, उसके बाद अगर वो सरजरी के लिए जाएंगे, तो फिर रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेंगे। और कोई भी सरजरी कराने के बाद ये तो किसी को बताएगा नहीं कि मैंने ही देर करके अपना पैर पहले पारलाइस कर लिया था। तो वो तो यही बताएगा कि देखो मैंने सजरी भी की बड़ अभी तक अच्छा नहीं हुआ तो उससे फिर लोगों में और डर बैट जाएगा तो कुछ हद तक तो पेशेंट्स की भी गलती थी दूसरा प्रॉब्लम ये भी है कि हमार देश में कोई रेगूलेशन नहीं है तो कुछ हद तक गलती हैं डॉक्टर्स की भी थी कुछ डॉक्टर्स को प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं होने के बावजूद वो मंड़के की सजरी करते थे करते है फिर उसमें कॉम्प्लिकेशन हो जाते हैं तो कॉम्प्लिकेशन होने के बाद फिर डर बैट जाता है कुछ अच्छे डॉक्टर है जिनको सजरी एक्चुली करने आती भी है वाट अनफॉचनेटली ऐसे इंस्टिट्यूट्स में है जहां पर एक्विप्मेंट अच्छी नहीं है जहां पर माइक्रोस्कोप नहीं है नियूरो मॉनिट्रिंग नहीं है तो अच्छे सजरी करने के बाद भी ठीक नहीं होते पेशन्ट या तकलीफ बढ़ता है तो फिर वह नेगेटिव निउस बहुत आसानी से स्प्रेड हो ज पाईसाल अगरना को वह नेगेटेै blood scream Ka little pit question questionн Albics दिखा हे ने और मोरा रपेशन्ट या प्रयस फेले और मेल की मनके का पेशन्ट जो है और को कैसे पता चलेगा कि आपको मनके की बिमारी है तो जो commonest symptoms है, जो आपको तकलिफ होगी, वो या तो गर्दन में दर्द, कमर में दर्द, पीट में दर्द, या हाथ-पेर में जुन-जुनी वगरे, दिया दर्द, ऐसे टाइप की तकलिफ जब होती है, तो आपको पता लग सकता है कि आपको मंटके की तकलिफ हो रही है, तो अगर तकलिफ ज़्यादा है, तो अपने पास वाले डॉक्टर के पास या अपने फैमिली फिजिशन के पास एक बार जाकर दिखा सकते हैं, तो इन में से अगर गर्दन में दर्द या कमर में दर्द ही है, और अगर वो दर्द थोड़ा हाथ में आ रहा है, या पैर में आ जाएंगे मगर अगर आपके हाथ में या पैर में सुनता आ रही है पैर सुन पड़ जा रहा है हाथ सुन पड़ रहा है या जंजनी चल रही है और वो कंटिनियूस चल रही है दिन में भी रात में भी या बार बार आ रही है और अपने आप वो एक दो दिन में कम नहीं होती या फिर हाथ या प्यर में कमजोरी आ गई, पहले जो काम कर पा रहे थे नहीं कर पा रहें। तो इमेजियेटली आपको फिर स्पेशलिस्ट के पास जाना ही चाहिए अगर आप काफी दिन से ट्रीटमेंट ले रहे हो फिर भी तकलीफ कम नहीं हो रही है तो फिर डेफिनिटली आपको एक स्पाइन स्पेशलिस्ट का ओपीनिन लेना चाहिए बिलकुल अर्जी सम अभी इक शाया में सबसे ज्यादा है और शवरी की जरूली है हमें कैसे पता चलता है कि मन्कें सबसे ज्यादा प्रॉपलम हो रही है कि हमें मन केंधकर प्रॉलम ज़ूल्डा बढ़ जाता एक अलदर मन्कें में कोई नस दब गई है उसके कारण हाथ या पैर सुन हो गए जंजनी आ गए या काम करना बंद हो गए या पेशा आप संडास में प्रावलम हो जाए तो फिर तो आपको वो सरजरी का में परपस यह है कि अंदर कोई भी चीरफाड बिना किया सरजरी करना तो मनके में जब भी सरजरी होती है तो सरजरी करने के बाद जो में प्रावलम था वो काफी बार ठीक हो जाता है मगर जो चीरफाड होती है सरजरी की उसके कारण तकलिफ बढ़ सकती है और जो कमर के स्नायूं अगर है वो अगर वो डैमेज हो जाए सरजरी में तो फिर वो लंबे टाइम तक तक तकलीफ कर सकते हैं तो बिना चीरफाड किये जिसको मिनिमली इन्वेजिव सरजरी बोलते हैं तो उसमें मंके में जो हम सरजरी करते हैं जिसको एंडोस्कोपी भी बोलते हैं वो बहुत ही छोटी सी दूरबीन से होती है 6.3 mm मतलब आपकी छोटी उंगली से भी छोटी दूरबीन सिर्फ वो छोटी दूरबीन अंदर जाती है पहले का आपका जो भी नॉर्मल मसल हड़ियां जो है उसको बिना टच किये जो प्रॉबलम है सिर्फ उसको ठीक करते हैं इसमें कोई खून नहीं जाता इसमें पेशेंट सरजरी करते हैं सीधा टेबल से ही चलना चालू कर देता है इसमें पूरा भूल देनी की भी जरूवत नहीं है लोकल अनेस्तेजिया में ही कर सकते हैं तो इवन कॉंपलिएट पेशेंट जो है जिनको जादा बीमारी है उन्में भी आसानी से कर सकते हैं और इसमें स्टिज भी लेनी की जरूवत नहीं है क्योंकि इतना छोटा सा छेद रहता है कि उसको सिधा बैंडेड लगा सकते हैं और सेम डे पेशिन को डिश्चाज भी कर सकते हैं तो यह है जीरो स्टेज शर्जरी आती है तो सब लोगे ही सोच लेते हैं अगर मैं सर्जरी करांगा उप्रेशन करांगा तो मुझे एक-दो मह करने का आराम करना पड़ेगा यह वो सब ही सब और खास के और चीर फार से डरते हैं इसलिए वो सर्जरी से ज्यादा डरते लेकिन अभी ज्यादा टेक्नोलोजी की वज़े से ज्यादा तर लोगों को मनलब एक ही दिन में वो बिलकूल पहले की तरह हो जाते हैं तो हम भी कर रहे तो अगर यह spine surgery कर वाई त इस पेशंट ने तो क्या हो एक दम पहले की तरह normal रहे सकते मनलब वो पहले की तरह जीसे जो हेवी वजन वगरे पहले उठा रहे थे, वो सब भी करना चालू कर दिया उन्होंने, कुछ प्रोफेशनल स्पोर्ट्स पर्सन है, तो स्पोर्ट्स भी खेलते हैं, पूरे अक्टिवली, इन फैक्ट, एक पेशिन तो है, जो महारा स्ट हरी स्ट्री बना है, सर्जिय करने के, कुस्ती लड़कर जीतते हैं, स्टेट लेवल पर उसको महाराश्ट श्री बोलते हैं, तो वो गर्दन का एक मंड का पुरा चेंज करके आर्टिफिशल मंड का लगा है, और वो करने के बाद कुछ सालोबार ट्रेनिंग करके वो कुस्ती में, स्टेट में उसने, अगर सबसे अच्छा जीत कर अगर आया है, अगर वो कुस्ती जैसा इतना स्ट्रेसपूल अगर कोई एक्टिविटी कोई कर सकता है, तो नॉर्मल एक्टिविटी तो सब कर ही सकते हैं, जी बिल्कुल, और अगर हम ज़्यादा तर बात करें तो यह स्पाइन की प्रॉब्लम है, जैसे उमर बढ़ती है, वैसे वैसे न प्रॉब्लम के साथ बढ़ती है, तो अगर जो उमर के साथ सर्चरी करवानी है, तो क्या वो सक्सेश्पूल सर्चरी करवा सकते हैं, किसे भी उमर में? तो देखो, उमर के साथ प्र्लम्स तो बढ़ती है अगर ज़्यादा लेट करते हैं सरजरी में तो बाकी प्र्लम्स भी बढ़े गी इसलिए हम कहते हैं कि ज़्यादा देर नहीं करनी चाहिए मगर अगर बहुत ज़्यादा उमर होने पर भी बिमारियां जैसे होती है वैसे अगर मंटके की बिमारी हुई तो spine surgery एक team effort है इसमें अकेला सिर्जन का काम नहीं होता है सरजन का अपना काम होता है मगर जैसे इसलिए जरूरी है कि patient भी एक अच्छी जगे ऐसे institute में surgery करा है जहां पर पूरी team मौजूद हो जैसे अभी Shelby hospital में हमारी पूरी पहले तो spine की team है फिर जो instrumentation है वो सब advanced instrumentation है जिसमें फिर patient की cheer fard नहीं होगी neuromonitoring है जिससे नसे surgery के बाद normal रहेगी इसका ख्याल रखा जाता है इसके साथ में 30 full time consultants है तो 30 consultants है जिनको एक phone call करने पर immediately कोई भी specialist ready हो जाएगा साथ में बहुत अच्छा ICU है ICU में specialist है तो किसी भी उमर में कितनी भी बिमारी क्यों नहीं हो जब पूरी team of specialists with best facilities available हो with lot of experience among them तो तब जाके अच्छा result आपको मिलता है और ऐसे होने पर किसी भी age में surgery करने प्रॉब्लम नहीं है hundred years तक तो हम surgery कर चुके है तो यूजरी उससे उपर के patients तो आते नहीं मगर basically age कोई limiting factor है नहीं new bond से लेके hundred years तक कोई भी उमर में आसानी से surgery safely की जा सकती है और यह surgery करवाने के बाद किस किस चीज का ख्याल patient को रखना चाहिए कि जिसकी वज़े से यह surgery करवाने के बाद उनको और कोई problem नहीं हो उसके लिए क्या-क्या ख्याल रखना चाहिए प्रेशन को किसे भी एज में हो फिर किसे भी बीमारी में हो जैसे कि डाइबिटीज बीपीए कोई भी बीमारी उसके साथ अगर उसने स्पाइन सर्जरी करवाई अधर कैंसर की बीमारी कैंसर के जो पैशन उगर ने उसको स्पाइन की प्रॉब्लम्स आई और स्पाइन सर्जरी करवाई तो यह सभी लोगों को किन-किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए कि जिसके वज़े से उसको आगे और कोई problem नहीं हो बीमारियां होती है कुछ-कुछ बीमारियां तो अवाइड नहीं कर सकते हैं अगर infection होना मंटके में तो हो ही सकता है मगर जो घिसावत होती है मंटके में और कमर का दर्द और गर्दन का दर्द जो काफी common problem है वो कम करने के लिए सबसे important है कि आप regular कसरत करो तो regular कसरत करने से अगर उनमें इतनी शक्ति रहती है कि आपके बॉड़ी को प्रॉपर्ली सपोर्ट कर सके तो बॉड़ी में डैमेज होने का चांस कम रहता है जैसे कि अगर आप खेलकुद कर रहे हैं उसमें अगर आपके सनायू स्ट्रॉंग है तो आपकी हड़ियों पर आपके डिस्क पर आपके लिगामेंट्स पर जोर आने का चांस कम रहता है क्योंकि आपके सनायू बॉड़ी को प्रोटेक्ट करके रखते हैं तो इसलिए रेगुलर व्यायम करना ज़रूरी है बाकी हड़ियों की शक्ति के लिए पहले से ही कम उमर के टाइम से ही हड़ियों में शक्ति बनाय रखना ज़रूरी है जिसको पीक बोन मास बोलते हैं हड़ी में मास अगर आप बनाये रखेंगे कम उमर में ही क्योंकि उमर के साथ धीरे धीरे हड़ी तो कमजोर होने ही वाली है तो इसलिए एक ज़रूरी है कि जब हड़ी कमजोर बनने से पहले ही उसको आप जितना हो सके और फिर आगे उमर के साथ में पॉस्टिक आहर लेते रहें जिससे कोई विटेमिन्स या कैल्शियम की कमी ना हो आपकी हड्डियों को कम्जोर करने के लिए और साथ में कसरत भी करें तो हेल्दी आपका मंद का रहेगा जी बिल्कुल और सर्जरी के बाद किन किन चीज़ का ख्या रखना चाहिए तो वैसे कौन सी सर्जरी हुई है यूजरी के अगर बात करें एक शप्त लेकर अच्छली मंद के में बहुत टाइप की करीब धाईसो टाइप की अलग सर्जरी होती है और हर सर्जरी के बाद में अलग अलग प्रोटोकॉल्स रहते हैं क्या कर सकते हैं क्या नहीं बड यूजयली अगर हम जो दूरबीन वाली सर्जरी की बात कर रहstep humor है तो almost immediately सर्जरी करते ही पहले जो भी अक्टिविटीज कर रहे थे उन में से करीब सारी अक्टिविटीज अब शुरू कर सकते हो और करीब एक महिने बर बात तो पूरा हेवी वजन वगरे उठाना और जो कुछ स्पोर्स और जितनी अक्टिविटीज थी आपके सारी नॉर्मली चालू हो जाती है और अगर हम बात करें तो जीन को भी स्पाइन की प्रॉब्लम्स होती है पें होता है तो ज्यादा तो लोगों क्या होता है कि मार्केट में जो ट्रीटमेंट अवेलेबल होती है उनकी तरफ बात नहीं है जितने लोग बोलते है उतने लोग अलग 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 था नहीं है त ratesi in reality को det in सही है इंस है तो पहले ये समझना ज़रूरी है सिर्फ मंणके के लिए ही नहीं गर सारी बीमारियों के लिए पूरे एल्थ के लिए आपको समझना बहुत ज़रूरी है बहुत ही बेसिक थिंग है अनफॉचनेटली ज़्ञदतर लोग को ये समझ नहीं रहती की कि self-limiting disease नाम की कोई चीज रहती है self-limiting disease का मतलब है ज्यादा तर बीमारिया अगर आप उसको कोई भी इलाज ना करो तो समय के साथ अच्छी हो ही जाती है आप कोरोना कोई ले लो तो उसके उपर कोई actually दवा काम नहीं कर रही है उसमें से ज्यादा तर patients, सब नहीं, करीबद 90% patients को बीमारी होके ठीक हो जाते हैं और कोई दवा की जरुवत नहीं पड़ती मगर 10% patients ऐसे होते हैं जिनको तकलिफ बढ़ेगी और फिर उनको दिखा नहीं है अब 90% जो spine के patient है वो कोई भी इलाज क्यों ना करा ले कोई भी, वो इलाज है भी या नहीं, वो मंदिर में ही चले जाए, कोई बाबा की कोई बात ही सुन ले तो वो ठीक हो नहीं वाले तो जैसे आपको अगर सरदी हुई तो आप कोई इलाज करोगे तो साथ दिन में ठीक होगे इलाज से विसलिए है कि साथ दिन आपको तकलीफ कम हो, सरदी पे कोई इलाज तो है नहीं, तो वैसे ही 90 प्रतिशत पेशेंट्स बिना कोई इलाज के साथ ठीक होने वाले हैं, तो अगर उस टाइम पर आपने कोई भी इलाज करवा लिया तो आपका उसके बाद ठीक हो जाओ और फिर आप जाबके सबको बता हुए कि देखो मैंने यह नया तकिया आया है, बहुत ही स्पेशल है, इंपोर्टेट तकिया महेंगा वाला वो यूज किया और उससे मेरी बीमारी ठीक हो गई, पर वो तकिया बीमारी ठीक नहीं कर रहा है, वो तो अपने आप आपका शरी फैमली डॉक्टर होंगे, जिनको आप हमेशा से दिखाते हो, कम से कम उनका एक बार ओपिनियन ले लो, उन्होंने इतने साल स्पीड में बिताय है, इतनी स्टड़ी की है, तो इवन जेनरल डॉक्टर को भी इतना तो पता ही होता है कि साइन्टिफिक चीजे क्या है और प् खुद होकर आप समझ नहीं पाओगे, कि बीमारी अपने आप ठीक हुई है या आपने जो भी इस्तमाल किया उससे, तो उसके चक्कर में कहीं ऐसा नहीं हो कि वह आप जो भी तक्या या चद्दर इस्तमाल करते रह गये और आपकी बीमारी बढ़ गई और फिर जब तक कि अपने जैसे आप नहीं बचे और अगर हम ज्यादा तर बात कर दो अबीना सबकी लाइफस्टाइल और जो भी खाना है वह एक दो जो रेग्यूलर नहीं जैसे कि लोगों का जो ज्यादा तर आठ नो घंटे तक बैठकर कॉंप्यूटर पर इसे काम करना जैसे बचों कर अगर बाड के एक्जाम जल रहे तो बचे कंटेनियू पांच छे साथ गंटे तक रीडिंग करते रहते तो मनला बैसिकली ज्यादा तर बैठे है अभी हम बोले तो लाइफस्टाइल ऐसी हो गए कि ज्यादा तर जो भी काम करते सब लोग ऐसे बैठे ही चेर पर बैठकर का यसके वज़ होता है तो उसको लह कर लोगों को क्या आपको सला दिना चाहें कि कौन कम से चीजे का ख्यार द अखना चाहें, कि जिसके वज़ ज़ас से ये प्रॉब्लम ना हो तो ये काफी महत्वपूर्पूर्ड सवाल है क्योंकि दो तीन चीज़े है, एक तो इसमें पॉस्चर की बात आई, कैसे बैठते हैं लंबे टाइम तक, दूसरी बात ये है कि बच्चों की बात की, तो पहले अगर पॉस्चर की बात करें और एक टाइम लंबे समय तक बैठन जिसमें आपकी कसरत हो रही है तो फिर आप अगर exactly जैसा पॉस्टर होना चाहिए वैसा ना भी बैठो तो आपको तकलीफ नहीं होगी क्योंकि जो टेक्स्ट बुक्स में या आपको इंटरनेट पर दिखाए गया है कि इस तरह ही बैठना है इस आंगल में ही बैठना है वैसे पूरे टाइम बैठ कर आप काम नहीं कर सकते हैं काम करने में तो आपको मुवमेंट करनी पड़ेगी और यूजिली ऐसे इस तरह बैठना पड़ सकता है कि कमर पर आपके जोर आये गई आपको आपके शरीर को इतना स्टॉंग करना है आपके मंदके को इतना स्टॉंग करन कि किसी भी पोजिशन में आप काम कर पाऊ और उसके लिए रेगिलर स्पोर्ट्स या रेगिलर एक्टिविटी या एक्सेसाइज करना जरूरी है दूसरी दूसरी बात आप जो बोल रहे थे बच्चों की तो यह बहुत इंपॉर्ट टॉपिक है क्योंकि बच्चों में हमेश बच्चों में ऐसे मान लेते हैं कि मनकी की बिमारी होती नहीं पर यह बहुत ही गलत है बच्चों में काफी सारे मनके के प्राबलम होते हैं और तो और कुछ प्राबलम ऐसे होते हैं जो बच्चों में तब ही ठीक नहीं किये गए तो बढ़ते जाते हैं एस्पेशली इसको स्कोलियोसिस बोलते हैं जो बांकपन जो मनके में बन जाता है वो अगर सही उमर में नहीं पकड़ा गया और बाद में अगर बढ़ जाए तो उसको बहुत ज्यादा बड़ी सरजरी करनी पड़ती है काफी बार मनका सीधा भी नहीं हो सकता उसमें रिस्क भी जादा है अगर एक बार एक डॉक्टर का अटलिस्ट अपिनन ले लो अगर एक स्रे में मगरे कुछ प्रॉबलम निकल जाए वो तभी ठीक हो सती है अगर हो जाएगी तो आगे के लाइफ लॉंग के प्रॉबलम जुन के कम हो जाएगी जी बिल्कुल अभी हम कारेटम के तरफ है माहिती दी इसके बिदाल आपका कुकुबाबा अजो आहांता डॉक्तर गवरोव खंडेल वाल के जिमने हाल आपनने स्पाइन वीसेज अटले सरस जानकारी आपी माहिती आपी कांटका अपने गणी वकत जे छे ते आपने मोट्टा जी आपणा गर्मा जी उम्मल लाइक इमना पर ध्यान आपदस जुखे आप प्रकानी समसी आप बाढकोने पन थेशके शे ले आप बाबतने लेने लोकोई खास ध्यान राखू जो ये तेमाद जी लोकोने रेगिलर वधारे समय बैसीने काम करवानू छो खास अपर कड़े के मेठाडू जीवन होय तो इमने प बरू गवरवू खंडेलवाल डॉक्टर साहिब छुए च्यमने तमे त्या मणी नेस अत्यार वधू जानकारी पन त्याहिया आप मिले शको छू अत्यार हाल बस साथलू जो तारहो गुचिरात न्यूस सत्यनी साथे नमस्कार